loco pilot की भर्ती आने के बाद, रिलीज करने के बाद सरकार के द्वारा छप्पन सौ छियानवे पोस्ट, जाहिर सी बात था किसी के गले पचेगा नहीं, किसी को मतलब पच नहीं रहा है, इतना कम वैकेंसी वो भी छह साल के बाद कैसे हो सकता है। और जाहिर सी बात है पिछले छह साल से जो छात्र करते आ रहे हैं, अगर सरकार को नौकरी देने का मन नहीं है तो अपना बात जो है सरकार तक पहुंचाते हैं, कैसे? ट्विटर के माध्यम से। तो इतना कम वैकेंसीज आने के बाद जाहिर सी बात था वह होना ही था। तो ट्विटर के ऊपर एक ट्रेंड चलाया गया इंक्रीज रेलवे एलपी वैकेंसीज को लेकर, और विश्वास मानो 20 लाख से ज्यादा बच्चे, बाप रे 20 लाख से ज्यादा बच्चे इसको ट्वीट किए और ये सारा दिन ना एक नंबर पर ट्रेंड किया। और ये हालांकि ये बात तो बाबू इतना वैकेंसीज रिलीज करने के बाद ये बात टीचर को, छात्र को पता है, लेकिन जब ट्विटर पर ट्रेंड करने लगा ना तो जो loco pilot संघ होता है, जो एसोसिएशन होता है, एसोसिएशन जो यूनियन होता है loco pilot का, उनके नजर में पड़ा कि क्या मामला है। तो उन्होंने भी जल्दी से एक नोटिस जारी कर दिया। उन्होंने बोला दिसंबर महीने तक जो है वो साढ़े सोलह हजार वैकेंसी हमें जरूरत था, लेकिन सरकार मात्र साढ़े पांच हजार निकाल रही है। ऊपर से नोटिफिकेशन मैं आपको दिखाऊंगा पूरा, जो उन्होंने नोटिफिकेशन जारी किया है, नोटिस जारी किया है, वो नोटिस पे पूरा दिखाऊंगा ऑफिशियली। उन्होंने यह भी बोला उस नोटिस में कि जो अभी वर्तमान में loco pilot काम कर रहे हैं रेलवे में, उनके ऊपर बहुत चाप है, मतलब उनको डबल काम करना पड़ रहा है प्रेशर की वजह से। और जबकि पद इतना खाली है, इतना खाली है, लेकिन मतलब कम loco pilot है, उनके ऊपर डबल प्रेशर देकर काम करवाया जा रहा है। जबकि सरकार को चाहिए जितना सीट खाली है उसको भरे। और इतना ट्रेंड करने के बाद ना, मालूम था बाबू ट्रेंड करेगा तो विपक्षी पार्टी भी जो है वो आड़े हाथ लेगी। राहुल गांधी ने भी ट्वीट कर दिया, न्यूज पर चलने लगा कि भैया इतना कम वैकेंसीज कैसे हो सकता है। और अभी लड़ाई बाकी नहीं है, अभी सबसे बड़ा बात है ना, सबसे बड़ा बात है वैकेंसीज का नहीं, वैकेंसीज अब मान लो पांच सौ दीजिए ना, चलो एक तो लड़ाई ये था। सबसे बड़ा जो लड़ाई है वो है बाबू एज को लेकर, ये सबसे बड़ा लड़ाई है। दूसरा लड़ाई जो है, इस loco pilot में टेक्नीशियन की बात ही कोई नहीं कर रहा है। टेक्नीशियन का पोस्ट कहाँ गया, उसकी बात कौन करेगा? टेक्नीशियन का पोस्ट तो मतलब आप पूरा खा गए, उसकी भर्ती कहाँ है? जो लोग रिटायरमेंट हुए टेक्नीशियन के पोस्ट में वो कौन है, कहां से वो भर्ती, वो पोस्ट कहां पर है, वो भर्ती कब भरी जाएगी? प्लस ग्रुप डी में बहाली कब आएगा? चुनाव से पहले तो आप निकाल दिए पोस्ट। अभी देखो मैं आपको दिखा रहा हूं, आपको दिखा रहा हूं मैं आप सभी को, अगर आप देख पाओगे यहां पर देखो, आप सभी को मैं ऑफिशियली नोटिफिकेशन दिखा रहा हूं, जो लोगों आपको मैं बड़ा कर देता, आपको क्लियर दिख पा रहा होगा, और बड़ा कर दे रहा हूं। देखो ये वाला, ये डाला गया है आप सभी का All India Running Staff Association, All India Loco Running Staff Association के द्वारा एक नोटिफिकेशन जारी किया गया। इस नोटिफिकेशन में क्या बोला गया बाबू, it is seen from the centralised employment notice इतना issued by Railway Recruitment Board inviting application for the post for assistant loco pilot. The advertised vacancy is for इतना ओनली।
In this connection, this association wishes to point out that existing vacancy as December in the loco pilot training। अच्छा देखो एक चीज बोला गया क्लियर कि जो दिसंबर तक जो पद खाली था ना, वो पद खाली था आपका 16,373, इतने बच्चे कम से कम लोको पायलट में चाहिए उनको काम करने के लिए, ठीक है। प्लस ये भी बोला गया कि जितने भी जोन है ना जो अपना डाटा देते हैं, मान लो इतना सारा जोन है, आरआरबी अजमेर, जम्मू, चंडीगढ़, कलकत्ता, मालदा, बहुत सारा जोन है। उसके बाद से मुंबई मान लो, आपका अहमदाबाद मान लो, सब जोन ना अपना रिपोर्ट जारी नहीं की है। मान लो सरकार के पास एक रिपोर्ट जाता है हर जोन के द्वारा, देखिए हमारे जोन में इतने पोस्ट की जरूरत है, इतना सीट वैकेंट है, ये सब जोन ना समीक्षा किया ही नहीं। और सरकार हड़बड़ी में बाबू चुनाव से पहले आओ देखी ना ताओ, मतलब थोड़ा भी नहीं सोची, छप्पन सौ छियानवे पोस्ट ऑल ओवर इंडिया के लिए लोको पायलट के लिए पोस्ट रिलीज कर दी हड़बड़ी में। और सबसे बड़ा बात है ये भी नहीं सोची कि एज, एज के लिए क्या किया, छह साल के बाद बहाली निकाल रहे हैं रेलवे में, जो कि बाबू हर साल निकलना चाहिए, छह साल के बाद निकाल रहे हैं, उसमें एज में छूट नहीं। ऊपर से इसमें टेक्नीशियन का पोस्ट कहां गया, ये पोस्ट तो आप लोग खा गए, ये पोस्ट खत्म, रेलवे से खत्म हो गया क्या? सरकार को इसके ऊपर आकर भी क्लैरिटी पूरा सफाई देना चाहिए कि टेक्नीशियन का पोस्ट अब रेलवे में रहे, टेक्नीशियन का पोस्ट हटा कैसे सकते हैं? अरे टेक्नीशियन नहीं रहेगा, इनका बहुत सारा काम है ऑफिस में, एसी में, ट्रेन में, अगर ये नहीं रहेंगे तो काम कौन करेगा? और मान लो पिछले छह साल में जो लोग रिटायरमेंट हुए हैं टेक्नीशियन से, वो लोग को फिर उनके जगह पर काम कौन कर रहा है, काम कैसे चल रहा है? तो टेक्नीशियन का पोस्ट का हुआ क्या, तो इसके बारे में कोई जानकारी नहीं, सीधा सीधा छप्पन सौ छियानवे पोस्ट का निकाल दिया गया। ग्रुप डी का बहाली आएगा कि नहीं आएगा इसके बारे में कौन बताएगा? लोग रिटायरमेंट हो रहे हैं, एनटीपीसी का जॉब, मतलब कुछ क्लैरिटी नहीं है। आरपीएफ का आप पोस्ट निकाल दिए बाईस सौ, इतना कम, वो भी गले के गले में पच नहीं रहा है कि इतना आरपीएफ का भी नोटिफिकेशन आने वाला, सबको पता है बाईस सौ पोस्ट का, इतना कम भैया, भाई लोको पायलट हमको लग रहा है उससे भी कम आएगा। सरकार मतलब पूरा डाटा हर जोन का एक होता है रिलीज करना है, एक हर जोन से डाटा लेना, वो ले नहीं रहा, हर बड़े में सब काम चल रहा है। लेकिन कहीं ना कहीं ना देखो एक बात तो है, देखो भगवान का मंदिर बन रहा है ये सब बात अलग है, हम लोग भगवान को बहुत मानते हैं, हिंदू है, कट्टर हिंदू है हम लोग, ठीक है। कुछ दिन पहले अयोध्या गए थे दिसंबर के अंत में, भगवान से भगवान के दर्शन ही करने गए थे मान लो, तो ऐसा नहीं कि हम लोग भगवान के विरोधी हैं, भगवान को बहुत मानते हैं हम, लेकिन एक मंदिर का मुद्दा अलग है।
एक लड़के को, बच्चों को जॉब चाहिए, जो मेहनत करे दिन रात, सपना देख रहे हैं उनके माँ बाप कि हमको मेरा बच्चा जॉब करेगा, उसके लिए सरकार कम से कम अच्छा जॉब, मतलब तैयारी तो नोटिफिकेशन टाइम पे तो निकालेगी। यार आप छप्पन सौ छियानवे पोस्ट निकालते हैं, वो भी loco pilot में, यार किसी का गले नहीं पच रहा है। मतलब एक लड़ाई हम लोग को लड़... बाबू देखो अभी सारे टीचर मिलकर आगे क्या क्या बात करेंगे, किस किस मुद्दे पर, सब डिस्कशन होता रहेगा, ठीक है। अभी एक ये तो कुछ नहीं है, ये तो सिर्फ एक झलक है बाबू कि पोस्ट बढ़ाना है। लेकिन सबसे बड़ा मुद्दा है, अगर मैं पूरे रेलवे में जितना भी कैटेगरी आता है, group D, NTPC, JE, medical, सबकी बात नहीं कर रहा हूं, सिर्फ एक की बात करूं मैं loco pilot में, तो इसमें ही तीन चार डिमांड है जो जेन्युइन है, जो सुनना चाहिए सरकार को। पहला तो आप पोस्ट बढ़ाइए, और पोस्ट मतलब ये नहीं कि एक दो हजार, अच्छा मात्रा में जो एसोसिएशन के द्वारा बोला जा रहा है साढ़े सोलह हजार पोस्ट हमें चाहिए, बच्चे चाहिए, आप निकाल रहे कितना, वन थर्ड से भी कम। तो ये पहला आपको काम करना है। दूसरा काम एज को लेकर, कल वीडियो में कितना कमेंट आया कि भैया मेरा पॉइंट फाइव से रह गया, अट्ठारह में नहीं हो पाया, पॉइंट फाइव से, और आज मेरा एज जो है वो खत्म भी हो गया। तो दूसरा लड़ाई, सबसे बड़ा जो लड़ाई लड़ना है बच्चों को, टीचर को, वो है बाबू एज के लिए, क्योंकि इसमें बहुत सारे बच्चे मरेंगे, बहुत सारे बच्चे ना बर्बाद हो जाएंगे। अगर सरकार एज में छूट नहीं दी तो बहुत सारे बच्चे बर्बाद हो जाएंगे, और ये गलती सरकार की है बाबू। रेलवे हर साल, रेलवे इतना बड़ा सेक्टर है, हर साल जॉब निकालना चाहिए। और तीसरी लड़ाई बाबू, सब लड़ाई बड़ा है, तीसरी Technicians Posts, इसे पोस्ट खा गए सरकार, इसके बारे में कोई जिक्र ही नहीं है। तो टेक्नीशियन की पोस्ट की लड़ना है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे स्पेशली उस पोस्ट के लिए लड़ते हैं, उस पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं, ड्रीम जॉब है। मतलब टेक्नीशियन का काम बहुत आरामदायक होता है, आराम छोड़ो, लेकिन बहुत सारे बच्चों का जॉब होता है भाई टेक्नीशियन में जाने का, इसके लिए भी लड़ना है। एक नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया बिना सोचे समझे, आओ देखे ना ताओ, इतना सारा गड़बड़ी, कोई डाटा समीक्षा नहीं किया गया, हर जोन से रिपोर्ट नहीं लिया गया, बस रिपोर्ट जारी कर दिया गया, तो ये भी सही नहीं है। तो लड़ाई बहुत लंबा लड़ना है हम लोगों को, ठीक है। तो एक खुशी की खस, मतलब खुशखबरी बोल सकते हो कि अभी जो नोटिफिकेशन आया है, अब देखो इतना बड़ा जो यूनियन है loco pilot का, अगर वो ये बात बोल रहा है तो कहीं ना कहीं सरकार के कान में गूंजेगा। अब देखते हैं नोटिफिकेशन रिलीज होने से पहले सरकार क्या करती है, ठीक है। बाकी हम लोग भी देखते हैं टीचर लोग क्या कर सकते हैं आप सभी के लिए।